नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। मैं करुणा इस video में लेकर आई हूँ painting subject के class 11th के स्टूडेंट्स के लिए bhartiyamandirshilpkla के कलात्मक पहलू चैप्टर से descriptive questionsandanswers। दोस्तों, सेकेंड टर्म का जो आपका एग्ज़ाम अब होने वाला है, जिसको हम फाइनल एग्ज़ाम भी कहेंगे, इसके अंदर आपका डिस्क्रिप्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों तरह के क्वेश्चंस आएंगे। तो ये video है आपका descriptive questions का। नेक्स्ट video में एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आऊँगी। शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। मूर्ति, मूर्ति शास्त्र तथा अलंकरण से आप क्या समझते हैं? दोस्तों, बहुत ही सिंपल डेफिनेशन मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी। मूर्ति यानी कि पत्थर, धातु, मिट्टी या कोई भी अन्य सामग्री से निर्मित त्रिआयामी आकृति या स्वरूप जिसे चारों दिशाओं से छुआ जा सके, देखा जा सके, मूर्ति कहलाती है। दोस्तों, त्रिआयामी क्या होता है? त्रिआयामी जिसके तीन आयाम हो, यानी कि जिसके अंदर लंबाई और चौड़ाई के साथ-साथ उसकी अपनी मोटाई भी हो, उसको हम त्रिआयामी बोलते हैं, जिसको हम पकड़कर देख सकते हैं। चित्र जो होता है दोस्तों, वो द्विआयामी होता है, जिसके दो आयाम होते हैं, यानी कि लंबाई और चौड़ाई। यही अंतर होता है चित्र और मूर्ति में। हम चित्र को उठा नहीं सकते, लेकिन हम अगर मूर्ति छोटी है तो हम उसको उठा सकते हैं या चारों तरफ से देख सकते हैं, जबकि चित्र के सिर्फ दो आयाम होते हैं। वो अगर कागज पर बनता है तो हम कागज की शीट को उठाते हैं, लकड़ी पर बनता है तो उस लकड़ी को उठाते हैं, हम चित्र को नहीं उठा सकते। यही डिफरेंस है चित्र और मूर्ति में। चित्र द्विआयामी है और मूर्ति त्रिआयामी है। सेकंड है आपका मूर्ति शास्त्र क्या है? तो त्रिविमीय। त्रिविमीय शब्द से आप कंफ्यूज ना हो। त्रिविमीय और त्रिआयामी एक ही बात है। त्रिविमीय आकृति बनाने का शास्त्र जो कि कठोर पदार्थ जैसे पत्थर से, मृदु पदार्थ यानी कि प्लास्टिक और मिट्टी से बनाया जाता है, मूर्ति शास्त्र कहलाता है। इसके अंतर्गत प्रादेशिक क्षेत्रीय विविधता के साथ अध्ययन व अवलोकन किया जा सकता है। तो मूर्ति बनाने की कला मूर्ति शास्त्र कहलाता है। नेक्स्ट है आपका अलंकरण क्या है? किसी भी कलाकृति को अलंकारों से युक्त करने की क्रिया या भाव अलंकरण कहलाता है। क्या कह रहा है ये? अलंकारों से युक्त करने की क्रिया या भाव अलंकरण कहलाता है। और अलंकार किसे कहते हैं? गहनों से सजाना। ठीक है, किसी भी मूर्ति शिल्प को यदि हम आभूषण पहना देंगे तो वो उसका अलंकार हो जाएगा और यही चीज अलंकरण कहलाती है। अलंकरण से क्या होता है? किसी भी चित्र, मूर्ति या फिर किसी भी अन्य वस्तु का जो सौंदर्य है वो बढ़ जाता है।
क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपका, भारतीय स्थापत्य कब तक पूर्ण नहीं है, इसका अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो भारतीय स्थापत्य को जब तक पूर्ण नहीं समझा जा सकता जब तक कि उसमें धर्म से संबंधित देवी देवताओं, धार्मिक कथानकों व समकालीन प्रचलित घटनाओं, विषयों को उसके बाह्य व आंतरिक भागों जैसे कि दीवारों, स्तंभों, छतों, आलों पर चित्रित ना किया जाए या फिर उसको उकेर ना दिया जाए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। मंदिरों को मूर्ति शिल्पों से सुसज्जित करने के क्या कारण होते हैं? तो इसके दो कारण होते हैं। पहला कारण क्या है? लोगों का उनकी ओर ध्यान आकर्षित करना। और दूसरा कारण क्या है? लोगों का या कलाकारों को एक तरह से रोजगार प्रदान करना। ये दोनों कारण होते हैं मंदिरों को मूर्ति शिल्प से सुसज्जित करने के। कलाकार अथवा मूर्तिकार अपनी रचनाओं में उन विषयों या कथानकों को ही प्राय उकेरते या बनाते हैं जो उनसे बनवाए जाते हैं या जिनके लिए उनको पेमेंट की जाती है या जिसके लिए वो बना रहे हैं उनकी इच्छाओं और आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए, ज़रूरतों की पूर्ति के लिए। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। गंगा का अवतरण नामक मूर्ति शिल्प की रचनात्मकता का वर्णन कीजिए। तो गंगा का अवतरण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, ये मैं यहाँ पर लिखूंगी भी। तो गंगा का अवतरण ये पल्लवकालीन कला है, ठीक है, और ये कहाँ मिलता है? महाबलीपुरम तमिलनाडु में ये स्थित है। ग्रेनाइट चट्टान है, ये दो चट्टानों पर बना हुआ चित्र है और इसका जो समय वैज्ञानिक मानते हैं वो सातवीं शताब्दी मानते हैं। ये सबसे बड़े और प्राचीनतम मूर्ति शिल्पों में से एक है। महाबलीपुरम की सबसे प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प संरचना यही है जिसको हम अर्जुन का तप नाम से भी जानते हैं। इस मूर्ति शिल्प में गंगा अवतरण की घटनाओं को दो बड़ी ग्रेनाइट चट्टानों पर उकेरा गया है और दोनों चट्टानों के मध्य नाग परिवार को उकेर रखा है। इसके अतिरिक्त भी इस शिल्प में बहुत सी आकृतियां हैं जैसे मानव, देवी देवता, पशु, प्राणी अथवा नाग। एक दाढ़ी वाले व्यक्ति को भी इसमें चित्रित किया गया है जिसको भगीरथ के रूप में पहचाना जा रहा है, जो एक पैर पर खड़े हुए हैं और उन्होंने अपने हाथों को प्रार्थना की मुद्रा में जोड़ा हुआ है। देखो दोस्तों, अगर हम इस मूर्ति शिल्प को या चट्टानों पर उकेरे गए इस मूर्ति शिल्प को देखते हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे दो हाथियों ने, बड़े-बड़े हाथियों ने इस संपूर्ण शिला को अपनी पीठ पर उठा रखा हो।
ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक आपका मूर्ति शिल्प था जिसके बारे में हमने बात की है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम जाएंगे और वो होगा आपका माँ और बच्चा। देखो मुझे बहुत ज़्यादा दोस्तों ना इसमें लिखना पड़ रहा था, तो मैंने अभी मैं बुक से ही सीधा क्वेश्चन उठा दिया है। माँ और बच्चा नामक मूर्ति शिल्प का वर्णन कीजिए। अब हम इसको देख लेते हैं। यहाँ पे ये है आपका माँ और बच्चा। ये विमल शाह मंदिर का चित्र है और सोलंकी राजवंश ने इसको बनाया है। ये दिलवाड़ा माउंट आबू राजस्थान में स्थित है। सफ़ेद संगमरमर पर आ, इस चित्र को उकेरा गया है। ईसा की तेरहवीं शताब्दी इसका समय माना जाता है। किस चित्रकार ने या कलाकार ने इसको बनाया है उसके बारे में जानकारी नहीं मिलती है। और अगर आप अभी इस चित्र के बारे में जानना चाहते हैं तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग इसको एक तरह से उसके अंडर ये आता है। इसके विवरण में हम देख लेते हैं। ये चीज़ हम पढ़ चुके हैं। दिलवाड़ा माउंट आबू राजस्थान विमल शाह मंदिर की छत के कोने पर इसको उत्कीर्ण किया गया है और यह मंदिर प्रथम जैन तीर्थंकर आदिनाथ को समर्पित है, जिनको हम ये आदिनाथ भगवान वही हैं जिनको हम विमल शाह नाम से भी जानते हैं। इस मूर्ति शिल्प में जैन संप्रदाय की मातृदेवी अंबिका को एक शिशु का पोषण करते हुए दिखाया गया है। तो यानी कि एक महिला आकृति बनी हुई है जिसको अंबिका माँ कहा गया है और उसके पास एक बच्चे को दिखाया गया है जो कि उनको पोषित कर रही हैं। और माँ और बच्चे के बीच असीम प्रेम और मातृत्व को अभिव्यक्ति कलाकार ने प्रदान की है। मूर्ति को दाहिने हाथ से पकड़े हुए दिखाया है क्या? तीन आमों के गुच्छे, यानी दाएं हाथ में मूर्ति के आमों के गुच्छे हैं, यानी कि तीन आम हैं, और बाएं हाथ में उन्होंने शिशु को पकड़ा हुआ है जो कि उनकी गोद में बैठा है। उनके बाएं पैर के पास एक दूसरा बच्चा खड़ा है और इस मूर्ति को एक सिंह पर सवार दिखाया गया है और सिंह की मुद्रा कुछ अलग सी है। माता अंबिका के ऊपर फलों से लदे हुए आम के वृक्ष को भी यहाँ पर कलाकार ने चित्रित किया है। माँ अंबिका की आकर्षित व सुसज्जित शरीर संरचना को महीन ढंग से उकेरा गया है। उनके सर पर मुकुट, गले में, बाजू में, कलाई पर, कमर पर आभूषण उन्होंने धारण किए हुए हैं। उनका जो भाव है वो बहुत ही शांत, सौम्य, ममतामयी और स्नेही उनके फेस पर ये भाव दिखाए गए हैं।
मातृदेवी अंबिका के शरीर पर घुमाव है जिससे कि लय उत्पन्न हो गई है और लय के कारण उनके शरीर का ऊपरी हिस्सा थोड़ा बाहर की तरफ आ गया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा आकर्षक प्रतीत होता है। तो दोस्तों ये था माँ और बच्चा चित्र का विवेचन जो कि हमने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बेटा। देखिए रावण कैलाश पर्वत हिलाते हुए अब आप सिलेबस में है, इसको हम एक बार देख लेते हैं। हम विवेचन कर रहे हैं अभी यहाँ पे त्रिमूर्ति का। त्रिमूर्ति जिसको हम महेश मूर्ति भी कहते हैं, और ये मिली है एलिफेंटा गुफा संख्या एक से। एलिफेंटा में एक ही गुफा है, लेकिन उसके अंदर नौ मूर्ति शिल्प हमको मिले हैं। देखिए ये मूर्ति शिल्प का यहाँ पर आपको देखने मिल रहा है जो चित्र है, इसके बारे में देख लेते हैं। तो ये एलिफेंटा महाराष्ट्र में है, चट्टान पर बनाई गई है। नौवीं शताब्दी इसका समय है। किसने बनाया है उसके बारे में जानकारी नहीं मिलती और इसकी भी देखरेख का काम इन दिनों भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ही कर रहा है। तो चट्टान को काटकर उत्कीर्ण किए गए मूर्ति शिल्प में ये महत्वपूर्ण उदाहरण है। यह मूर्ति विशाल आकार में है, तीन मुखों वाली ये मूर्ति है जिसमें भगवान शिव के तीनों रूपों के सहज दर्शन होते हैं। यहाँ पर हम मूर्ति शिल्प को देखेंगे तो तीनों फेस आपको दिख रहे होंगे। देखिए मैं इस फेस पे से बिंदी लगाती हूँ जिससे आपको पता चले कि ये तीन फेस हैं, एक फेस, दूसरा और तीसरा। तीनों मुखों वाली इस मूर्ति को सदाशिव, महेश्वर और महेश मूर्ति कहा जाता है। ये तीनों नाम इसी मूर्ति के हैं। बाईं वाली मूछों वाली मुखाकृति को भैरव का रूप बताया गया है। मध्य मूर्ति को भव्य, शांत और सौम्य रूप में दिखाया गया है और दाईं ओर वाली जो मुख्य मूर्ति है उसको नारी रूप उमा का बताया गया है। कुछ लोग इस मूर्ति के इन तीनों मुखों को ब्रह्मा, विष्णु और महेश का मुख भी कहते हैं। संपूर्ण एलिफेंटा में जितने भी नौ मूर्ति शिल्प मिले हैं उसके अंदर ये त्रिमूर्ति मूर्ति शिल्प सबसे ज़्यादा विशिष्ट है और अपनी एक विशेष पहचान विश्व की कला में रखता है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर लक्ष्मी नारायण कंदरिया महादेव मंदिर खजुराहो का विवेचन कीजिए। ये भी दोस्तों आपके सिलेबस में है और हम इसको देख लेते हैं। ये है आपका लक्ष्मी नारायण, ये कंदरिया महादेव जो कि खजुराहो का मंदिरों का समूह है खजुराहो में, जो उनके अंदर जो सबसे फेमस मंदिर है मंदिर है कंदरिया महादेव, उसके अंदर बनी हुई ये मूर्ति है जिसको हम लक्ष्मी नारायण की मूर्ति कहते हैं। स्त्री आकृति लक्ष्मी और पुरुष आकृति नारायण। तो देख लेते हैं, खजुराहो मध्य प्रदेश में है, चट्टान पर बनाई गई है, दसवीं शताब्दी इसका समय है, किसने बनाया जानकारी नहीं मिलती। और आज के समय पे अगर आप इस मूर्ति शिल्प को देखना चाहते हो तो ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखा हुआ है। इस मूर्ति शिल्प में हिंदू देवता लक्ष्मी नारायण अर्थात विष्णु तथा उनकी पत्नी लक्ष्मी को लाल बलुआ पत्थर पर आभूषणों से युक्त दिखाया गया है, जो कि मूर्ति के अंदर क्या लाते हैं, अलंकरण लाते हैं, यानी कि मूर्ति की सुंदरता को बढ़ाते हैं। कमर के नीचे जो वस्त्र इन मूर्ति में दोनों लोगों ने पहने हैं उनको महीन रेखाओं से दिखाया है। कमर के ऊपर कमरबंद बांधा हुआ है और सिर पर बड़े-बड़े मुकुट पहने हुए हैं। माता लक्ष्मी ने जो मुकुट पहना है उसके ऊपर भी आभूषण उनको दिखाए गए हैं। यहाँ पर अगर हम देखें तो देवी लक्ष्मी भगवान विष्णु के चेहरे को निहारती हुई प्रतीत होती हैं। उन्होंने अपने दाहिने हाथ को नारायण के कंधे पर इस तरह से रखा हुआ है कि उनके शरीर पर घुमाव उत्पन्न हो गया है, जिससे कि लय आ जाती है मूर्ति में। और विष्णु जी ने अपने बाएं हाथ को, जो कि कोहनी के पास से क्षतिग्रस्त है, लक्ष्मी जी के कंधे के नीचे की ओर लटका रखा है। ये मूर्ति शिल्प कंदरिया महादेव मंदिर खजुराहो से है और खजुराहो मध्य प्रदेश में है। आज के समय पे इस मूर्ति शिल्प को हम राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में देख सकते हैं। खजुराहो मंदिरों में यह अपनी एक विशेष पहचान रखती है मूर्ति। इस तरह की काफ़ी मूर्तियां खजुराहो मंदिरों में मिली हुई हैं। खजुराहो मंदिर के बारे में अगर मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर बताऊं तो लगभग पिचासी मंदिरों का समूह जो कि दो भागों में बना हुआ है, दक्षिणी भाग और पश्चिमी भाग में, तो इस तरह से पिचासी मंदिरों का समूह खजुराहो में है, जिसमें कि आज की डेट में अगर हम देखते हैं तो लगभग तीस मंदिर सुरक्षित हैं, बाकी नष्ट हो चुके हैं। और उसके अंदर सबसे जो फेमस मंदिर है वो है कंदरिया महादेव का मंदिर, जिसकी इस मूर्ति शिल्प को आप यहाँ पर पढ़ रहे हैं। दोस्तों इसी के साथ अब हम शुरू करते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि है झांझर वादक सूर्य मंदिर कोणार्क। ये भी आपके सिलेबस में है। तो इस चैप्टर से लगभग चार मूर्ति शिल्प आपके सिलेबस में है, पांच।
ये झांझर वादक है जिसके अंदर ये एक महिला आकृति हमको दिख रही है, कानों में आभूषण है, गले में आभूषण है, हाथ में एक वाद्य यंत्र है जिसको बजा रही है, चेहरे पर कुछ अच्छे से भाव उनके दिख रहे हैं, जो उनका शरीर है नृत्यरत मुद्रा में है, ऐसा हमको इसकी मूर्ति को देख करके लगा है। और बाकी अब हम इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं। तो ये झांझर वादक सूर्य मंदिर गंग वंश के शासकों ने इस मूर्ति शिल्प का और इस मंदिर का निर्माण कराया। और ये जो सूर्य मंदिर है ये कोणार्क का सूर्य मंदिर है, वर्ल्ड फेमस मंदिर है। बहुत कम सूर्य मंदिर हमारे भारत में है और भारत के बाहर भी। तो ये उड़ीसा में है, चट्टान पर बनाया गया है इसको भी, और ये तेरहवीं शताब्दी का समय है। किस कलाकार ने बनाया उसके बारे में जानकारी प्राप्त नहीं होती और इसकी देखरेख भी इन दिनों भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग कर रहा है। इसको देखते हैं तो ये एक स्त्री आकृति है, कोणार्क में है, उड़ीसा में है, सूर्य मंदिर में है और बाहर मंदिर के बाहरी दीवार पर ही है, जिससे ये लोगों का स्वागत कर रही है ऐसा प्रतीत होता है। स्त्री वादक को झांझर नाम का वाद्य यंत्र बजाते हुए दिखाया गया है और इसीलिए इसको झांझर वादक भी कहा गया है। इसने अपने दोनों हाथों को आगे बढ़ाकर वाद्य यंत्र को पकड़ा हुआ है। मूर्ति के पैर व टांगों की मुद्रा कुछ इस तरह की है मानो कि वह नृत्य कर रही हो। उसके गले में, बाहों में, कलाई पर, हाथों पर, उंगलियों पर, पैरों पर, कमर पर उसने बहुत सारे आभूषण धारण किए हुए हैं, जिससे कि उसकी मूर्ति की सुंदरता और ज़्यादा बढ़ गई है। यह मूर्ति आकर्षक मुद्रा में है लेकिन कुछ-कुछ खंडित है। इस मंदिर का निर्माण गंग वंश के शासक नरसिंह प्रथम ने 1238 से अट्ठावन ईस्वी के मध्य कराया था। और कोणार्क के सूर्य मंदिर को हम काला पगोड़ा नाम से भी जानते हैं। सूर्य की आने वाली जो किरण है वो सबसे पहले इस मंदिर पर पड़ती है, ऐसा माना जाता है। दोस्तों इसी के साथ ही आपका चैप्टर नंबर एट है शायद ये आपकी बुक में, और चैप्टर का नाम है। तो इसी के साथ दोस्तों हमारा ये चैप्टर यहीं पर ख़त्म होता है। आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको आपके क्वेश्चंस के आंसर इस वीडियो में मिल गए होंगे। इसी तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए बने रहें examachievement के साथ। दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियोस को लाइक करते रहें। धन्यवाद दोस्तों।